हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। और क्लास 12thchemistry NCERT में आपका alkohol, phenol और ईथर चल रहा है। और आज का ये जो लेक्चर है वो phenol की रासायनिक अभिक्रिया में Part-2 है। Part-1 में मैंने 6 से 7 रासायनिक अभिक्रिया कराया था और मैंने आपको बताया था कि भाई साहब जो phenol की रासायनिक अभिक्रियाएं हैं कम से कम यहाँ पर है ना 15 से 16 रासायनिक अभिक्रियाएं तो हैं कम से कम। वैसे तो 20 रासायनिक अभिक्रियाएं महत्वपूर्ण हैं जो कि पढ़ना चाहिए आपको, और हर एक पार्ट में मैं लगभग 5 से 6 रासायनिक अभिक्रिया कराऊंगा। तो आज भी प्यारे बच्चों लगभग लगभग मैं 5 अभिक्रिया तो करा ही दूंगा, इसलिए आप लोग लास्ट तक देखिएगा। और सभी के सभी रिएक्शन महत्वपूर्ण हैं और लगभग मिलता जुलता रासायनिक अभिक्रिया है, इसलिए आप लोग बेहतर रूप से समझने की कोशिश करिएगा। और इसके पहले के जो भी लेक्चर हैं वो वीडियो प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, बिल्कुल आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए शुरू करें प्यारे बच्चों। सभी के सभी रासायनिक अभिक्रिया मुख्य रूप से पहले हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रिया पढ़ेंगे, ठीक है। बेंजीन वलय के कारण, यानी बेंजीन वलय के साथ जो भी हमारे पास रिएक्शन होगी वो कार्बन के साथ डायरेक्ट अटैच होगा। चलिए शुरू करें बच्चों। तो सबसे पहला जो रिएक्शन है यहाँ पर आप लोग हेडिंग लगाएं हैलोजनीकरण। हैलोजनीकरण का शाब्दिक अर्थ यदि मैं आपसे पूछूं तो आप लोग सिंपल बता सकते हो कि हैलोजन तत्वों का जुड़ना। हैलोजनीकरण पहला रिएक्शन है, मतलब हैलोजन तत्वों का जुड़ना। जैसे मैं ब्रोमीन से क्रिया करा दूं, किससे क्रिया करा दूं? ब्रोमीन से। तो phenol की क्रिया करानी है, सिंपल है। phenol का पहचान तो सबको पता है, यदि पिछला लेक्चर किसी ने देखा है। यदि बेंजीन रिंग के साथ OH जुड़ा है तो वो हमारा phenol कहला जाता है। और ये जो phenol है ये जलीय ब्रोमीन से क्रिया करता है, मतलब जल एक माध्यम है, जल में ब्रोमीन मिला है, तो जब हमारा phenol जल के साथ मिलता है तो H निकल जाता है, तो फिनॉक्साइड आयन बनाता है। क्या बनाता है? फिनॉक्साइड आयन। कोशिश करना थोड़ा समझने की। यहाँ पे ब्रोमीन है, ठीक है, Br2, तो यहाँ से जब H निकलता है तो फिनॉक्साइड आयन बनाता है। और यहाँ पर अर्थो एवं पैरामीटर तीनों जगह पर, मुख्य रूप से अर्थो एवं पैरा पर इलेक्ट्रॉन का घनत्व बढ़ाता है। जैसे OH है ना, इसके दोनों ओर अर्थो प्लेस कहलाता है, और ये नीचे वाला पैरा, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का घनत्व तो बढ़ जाता है और यहीं पे ब्रोमीन जाकर के जुड़ता है, ठीक है। तो जलीय ब्रोमीन के साथ क्रिया कराए बच्चों, तो ये हमारा हो गया बेंजीन रिंग और ये हमारा OH है, और इसमें 3 ब्रोमीन जुड़ते हैं, यहाँ पे एक जुड़ता है, यहाँ पे ब्रोमीन जुड़ेगा और यहाँ पे ब्रोमीन जुड़ेगा, 3 ब्रोमीन जुड़ेगा और H निकलेगा। जहां जहां पे ब्रोमीन जुड़ता है वहां से हाइड्रोजन भी निकलता है। जैसे 3H निकला तो 3H निकला और ये 3 Br के साथ HBr बना लिया, तो Br कितने हो गए, 1 2 3 और 3 6, तो यहाँ पर 3 का हम मल्टीप्लाई कर दें तो ये रिएक्शन कंप्लीट हो जाता है। मतलब जलीय ब्रोमीन के साथ यदि हम phenol की क्रिया कराते हैं, जल एक माध्यम होना चाहिए, तो ये क्या बनाता है, देख सकते हैं इसका नंबरिंग किया जाए तो one two three four five six, तो टू नंबर पे, फोर नंबर पे, सिक्स नंबर पे, है ना, टू फोर सिक्स, तीन है तो ट्राई ब्रोमोफिनाल। इसका नाम यदि मैं कहूं तो आप लोग सिंपल कह सकते हो टू नंबर पे, फोर नंबर पे, सिक्स नंबर पे। फिर इसका क्या हो जाएगा, ट्राई, तीन है तो ट्राई, फिर बच्चों ब्रोमो, ट्राई ब्रोमोफिनाल, क्या बनाएगा, ट्राई ब्रोमोफिनाल बना लिया, ट्राई ब्रोमोफिनाल। टू फोर सिक्स, यदि यहां से हम नंबरिंग करेंगे प्रधान क्रियात्मक समूह से तो इस प्रकार से बनाता है। लेकिन कब, कंडीशन है इसमें जलीय माध्यम होना चाहिए, जल के साथ। अब इसकी जगह मान लीजिए दूसरा विलायक यदि हम प्रयोग कर लें तो फिर ये हमारा नहीं बनता, बल्कि मोनो ब्रोमो, यानी जैसे मान लीजिए कोई एक सिंगल, यहां पर तीन है तो ट्राई ब्रोमोफिनाल बनाया, लेकिन मोनो ब्रोमोफिनाल बनाता है मतलब कोई एक ही ब्रोमीन जुड़ा रहेगा कार्बन के आ, मतलब बेंजीन रिंग के साथ। चलिए उसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं कि जैसे हमने यहां पर विलायक ले लिया था जल, यानी जलीय माध्यम में ब्रोमीन मिला था, यानी ब्रोमीन जल के साथ मिला था तो विलयन बना था, और विलायक जल क्यों कहा गया, क्योंकि जल की मात्रा अधिक थी। अब इसमें हम चूंकि यदि जल की बात करें, जब जल टूटता है तो H पॉजिटिव और OH नेगेटिव में बदलता है। यदि जल की बात करें, H2O की बात करें बच्चों, तो H2O जब टूटता है तो H पॉजिटिव बनाता है और OH नेगेटिव आयन बनाता है, ठीक है। H पॉजिटिव और OH नेगेटिव आयन बनाता है, जल टूटता है तो H positive OH negative ion बनाता है। तो इस पे जो है ध्रुवीय गुण ज्यादा पाया जाता है। इससे कम ध्रुवीय विलायक की बात करें, जैसे कार्बन टेट्राक्लोराइड ले लो, क्लोरोफॉर्म ले लो, इनके उपस्थिति में ये ट्राईब्रोमोफिनाल नहीं बना सकता, ठीक है। तो यहां पर थोड़ा सा आप लिख सकते हो कि कम ध्रुवीय विलायक, जैसे मान लीजिए कार्बन टेट्राक्लोराइड और मान लीजिए क्लोरोफॉर्म हो गया, इसके उपस्थिति में मोनोब्रोमोफिनाल प्राप्त होता है। तो रिएक्शन करा दीजिए, फिनाल की क्रिया करानी है। फिनाल बच्चों ये हमारा बेंजीन रिंग है, है ना, और इसके साथ OH जुड़ा है तो ये फिनाल है, सही है। आप कहोगे सर बेंजीन बार बार बोलते हो जबकि वो फेनिल होता है, ठीक है, फिनाल से ही फेनिल बनता है, वो एच हटा दो फेनिल बन गया, ठीक है, या बेंजीन से एक हाइड्रोजन निकाल दो। चलिए ब्रोमीन से क्रिया कराते हैं। इस बार जो विलायक है वो जल नहीं है बच्चों, वो जल नहीं है। जल के स्थान पर आप ले लो C H two C H C L three, यानी कार्बनिक विलायक है। इस बार क्या है, कार्बनिक विलायक है, और कम तापमान पर रिएक्शन होता है, ज्यादा तापमान की आवश्यकता नहीं है, नॉर्मल टेम्परेचर पर हो जाता है, कम ताप होना चाहिए, ठीक। तो ये क्या बनाता है, मोनोक्लोरोब्रोमोबेंजीन, सॉरी मोनोब्रोमोबेंजीन, क्लोरो तो है ही नहीं है, तो ये हमारे पास बेंजीन रिंग, OH है तो फिनाल, तो एक आर्थो पोजीशन में जोड़ देते हैं, आर्थो पर इलेक्ट्रॉन का घनत्व अधिक होता है, और एक हम जोड़ देते हैं पैरा पोजीशन पर, ये लो। तो ये कब बनता है? जब कम ध्रुवी विलायक अर्थात कार्बनिक विलायक, जैसे मान लीजिए कार्बन टेट्राक्लोराइड हो गया या तो क्लोरोफार्म हो गया, है ना, या सी एच टू हो गया, इसके उपस्थिति में मोनोब्रोमोफिनाल बनाता है। मोनोब्रोमो का मतलब हो गया एक सिंगल ब्रोमीन जुड़ा हो, तो यहां पर हम कह सकते हैं आर्थो पर जुड़ा है तो आर्थो ब्रोमोफिनाल, आर्थोब्रोमोफिनाल है। क्या है? आर्थोब्रोमोफिनाल है। लेकिन ये क्या है बच्चों? ये है पैरा ब्रोमोफिनाल है, समझ रहे हैं? आर्थो ब्रोमोफिनाल और ये पैरा ब्रोमोफिनाल, आर्थो ब्रोमोफिनाल, पैरा ब्रोमोफिनाल, ठीक। देखिए यहां पर हमने क्या लिया था? जल लिया था, जो विलायक था वो जल था। जल में प्यारे बच्चों ये क्या बनाता था? ट्राई ब्रोमोफिनाल का निर्माण कर रहा था, और यहां पर आर्थोब्रोमोफिनाल और पैराब्रोमोफिनाल का निर्माण कर रहा है। इतना लंबा चौड़ा हो जाता है, बोलोगे सर इतना ज्यादा लंबा करा रहे हो, दो मिनट में कंप्लीट हो जाना चाहिए, ऐसा नहीं है यार, ठीक है। तो ये पहला रिएक्शन हो गया कंप्लीट, इसलिए तो एक पार्ट में कम से कम पांच रिएक्शन में करा देता हूं ताकि आप लोगों को बोरिंग भी ना लगे और आप, है ना, तैयारी भी करते रहें। इसके बाद दूसरा जो रिएक्शन है वो आज का सल्फोनीकरण, Part 2 का दूसरा रिएक्शन सल्फोनीकरण। सल्फोनीकरण का अर्थ क्या है बच्चों? सल्फो समूह का जुड़ना। सल्फो मतलब S O three H, sulpho समूह मतलब S O three H, S O three H, ये सल्फो समूह है। और जब भी हम सल्फोनीकरण पढ़ते हैं, इसके पहले भी हमने हेलो एरीन में सल्फोनीकरण कराया था, सेम रिएक्शन जैसे phenol में पढ़ रहे हैं ऐसे ही हेलो एरीन में भी हमने कराया था सल्फोनीकरण। सल्फोनीकरण की क्रिया जब भी होगी वो H two S O four से होगी, चाहे हेलो एरीन। देखो यदि जो बच्चा रेगुलर देख रहा होगा उसको बेहतर समझ में आएगा, क्योंकि हेलो एरीन मैंने कराया था। यदि आप हेलो एरीन अच्छे तरीके से पढ़े हैं तो प्यारे बच्चों ये आपको सिंपल है, समझ में आ जाएगा। अब ये जो H two S O four है ये इस प्रकार से टूटता है, एच ओ कर दो और एस ओ थ्री एच, देखो जरा H two S O four है कि नहीं। अब ये दो भागों में टूटता है, एक तो सल्फो समूह और एक हाइड्रॉक्सी समूह। ये जो आपका बनता है वो सल्फो समूह है और OH जो है हाइड्रॉक्सी है। क्या है? हाइड्रॉक्सी। और इस OH को चाहिए हाइड्रोजन, तो कहीं से भी हाइड्रोजन निकाल लेगा और क्या बना देगा? H2O बना देगा। सिंपल है, समझ रहे हो? ठीक है, चलो रिएक्शन कराओ फटाफट। तो हम ले लेते हैं phenol, ये phenol बाबा जी हैं, ये हमारे पास OH जुड़ा है तो phenol है। सल्फोनीकरण कराना है तो H two S O four से सेम रिएक्शन है। देखो अर्थो एवं ब्रोमो पर, अर्थो एवं पैरा जगह पर जुड़ा था, तो यहां भी ये आपका phenol बाबा है, तो phenol बाबा जय राम जी, ये लो भाई phenol बाबा, यहाँ पे phenol बाबा है तो phenol बाबा ये लो, ये लो जो है ना। अब देखो आर्थो पे यहाँ पे ब्रोमीन तो यहाँ पर सल्फो समूह, ब्रोमो पे तो यहाँ पे सल्फो समूह, सिंपल, और कुछ नहीं करना है। ये कैसे रिएक्शन कर गया सर समझ में नहीं आया, बिल्कुल चिंता ना करो, वो भी मैं समझाऊंगा ये कैसे रिएक्शन कर लिया। थोड़ा सा लिख लो, सांद्र H2SO4 के साथ क्रिया करने पर आर्थो एवं पैराफिनाल सल्फोनिक अम्ल प्राप्त होता है। अब यदि नाम की बारी आ जाएगी तो यहां पर आप लिख सकते हो आर्थो सल्फ, ए, क्या हो जाएगा, आर्थोफिनाल सल्फोनिक अम्ल, है ना, या इसका आप लोग पैराफिनाल सल्फोनिक अम्ल लिख लो, आर्थोफिनाल सल्फोनिक अम्ल लिख दूं, आर्थोफिनाल सल्फोनिक अम्ल, आर्थोफिनाल सल्फोनिक अम्ल, और इसका बच्चा पैराफिनाल सल्फोनिक अम्ल, सल्फोनिक अम्ल हो गया, ठीक है। आर्थोफिनाल सल्फोनिक अम्ल, पैराफिनाल सल्फोनिक अम्ल। ये क्रिया कैसे करता है, ये मेरे पास phenol है, है ना, इसकी क्रिया मैं H O S O three H से करा रहा हूं, यहां से H निकलेगा और ये बच्चों H2O के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से ये बन गया phenol है, और यहां से H निकला तो जाकर के SO3H जुड़ गया। तो कुछ भाग यहाँ पे जुड़ता है, कुछ भाग यहाँ पे जुड़ जाता है, सिंपल है। तो इस प्रकार से ये दो भाग में बढ़ जाता है। मतलब हम phenol की क्रिया सांद्र H2SO4 से करा रहे हैं। ये जो H2SO4 है, HOSO3H, ये हमारा सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल है, H2SO4 है, समझ रहे हैं क्या है, H2SO4 है। तो इसकी क्रिया हम H2SO4 से कराते हैं, किससे कराते हैं, H2SO4 से, सांद्र H2SO4 से कराते हैं। तो फिर SO3H, यहाँ पे SO3H हो जाता है, सिंपल है, समझ में आ गया। आर्थो एवं पैराफिनाल सल्फोनिक अम्ल बनता है। क्या बनता है बच्चों, आर्थो एवं पैराफिनाल सल्फोनिक अम्ल। तो कुछ भाग आर्थो पर जुड़ जाता है और कुछ भाग पैरा पर जुड़ जाता है। इस प्रकार से सल्फोनीकरण कंप्लीट। सेम रिएक्शन नाइट्रीकरण भी है और सेम रिएक्शन नाइट्रोसीकरण भी है। फ्रीडल क्राफ्ट भी सेम रिएक्शन है। आप कहोगे, कुछ बच्चे तो कॉल करते हैं कि सर ये बताइए फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया में कहां से लिखना है, कौन सा लिख दें। तो यदि भाई जो क्वेश्चन रहता है उसके अथवा में भी एक ऐसा क्वेश्चन रहता है कि उससे पता चल जाता है कि ये कौन से चैप्टर का क्वेश्चन है। यदि भाई क्लोरोबेंजीन का फ्रीडल क्राफ्ट आया तो क्लोरोबेंजीन का करा दो, phenol का फ्रीडल क्राफ्ट आ रहा तो phenol का करा दो। ये डिपेंड करता है भाई, दो चार क्वेश्चन रहते हैं उससे समझ में आ जाता है। और कब समझ में, जब प्रैक्टिस करोगे, प्रैक्टिस करोगे तो ऑलरेडी समझ में आएगा कि हाँ यार फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया वहां भी हमने पढ़ा था, सेम रिएक्शन है। यहाँ OH है ना, यहां पर Cl जोड़ दो तो क्लोरोबेंजीन का, लेकिन है तो फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया। यहां पर हम phenol का फ्रीडल क्राफ्ट पढ़ेंगे है ना। फिर, phenol का सल्फोनीकरण पढ़ेंगे, लेकिन जो हम हेलो एरीन में पढ़ाए थे, जहां पे क्लोरोबेंजीन से हमने कराया था, तो वहां पर OH के जगह Cl जोड़ दिया था, तो क्लोरोबेंजीन का फ्रीडल क्राफ्ट, है ना, नाइट्रीकरण, नाइट्रोसीकरण, सल्फोनीकरण। तो एक एक रिएक्शन एक दूसरे से मिलते जुलते रहते हैं, प्रैक्टिस के ऊपर है। यदि आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो ठीक है, प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं तो फिर आपको दिक्कत हो रही है। तो नाइट्रीकरण कराई दो, नाइट्रीकरण अभिक्रिया। और नाइट्रीकरण तो सबको पता है कि नाइट्रो समूह जुड़ना नाइट्रीकरण कहलाता है, नाइट्रो समूह का जुड़ना नाइट्रीकरण होता है। देखो मैं अभी क्रिया, क्रिया के माध्यम समझाऊंगा, लेकिन जैसे मैं यदि नाइट्रो समूह की बात करूं कि नाइट्रो समूह कहां से मिलेगा बच्चों, तो ये मेरा होता है नाइट्रिक अम्ल। जब भी नाइट्रीकरण होता है तो नाइट्रिक अम्ल से ही क्रिया कराते हैं, नाइट्रीकरण में नाइट्रिक अम्ल से क्रिया कराएंगे। इसको मैं यदि तोड़ूं तो ऐसा H O N O two तोड़ सकता हूं, तो यहां से मुझे एन ओ टू समूह मिल जाता है। सल्फोनीकरण में आपने कहा कि sir H two S O four है, इसको हमने तोड़ा तो H O S O three H, तो यहां से सल्फो समूह मिल गया। इसी प्रकार नाइट्रीकरण में यहां से हमें नाइट्रो समूह मिल जाता है। ठीक, तो नाइट्रीकरण में हम phenol की रासायनिक अभिक्रिया पढ़ रहे हैं, तो ये तो है नहीं कि phenol नहीं लेंगे, phenol तो लेना ही पड़ेगा। और तनु नाइट्रिक अम्ल ले लेते हैं एच एन ओ थ्री। तो सेम रिएक्शन जिस प्रकार से आपने पढ़ा सल्फोनीकरण बच्चों, ये सल्फोनीकरण मतलब आर्थो एवं पैरा स्थान पर सल्फो समूह जुड़ा था, उसी प्रकार नाइट्रीकरण में भी सेम है, आर्थो एवं पैरा के जगह पर नाइट्रो समूह जुड़ जाएगा। कौन सा समूह जुड़ेगा? नाइट्रो समूह जुड़ेगा आर्थो एवं पैरा के स्थान पर। चलो तो फिर जोड़ दो, phenol ले लो पहले। चलो रिएक्शन ये देखो, सेम रिएक्शन यदि आपको है ना समझना है तो इस रिएक्शन को देखते चलो ऊपर वाले को, तो सिंपल है, बनेगा। ठीक है, देखो बच्चों ये हमारे पास एक बेंजीन रिंग थोड़ा सा सही बन जाए, चलो इसमें हम जोड़ दिए OH, तो ये बन गया phenol. क्या बन गया? phenol. इसकी क्रिया हम नाइट्रिक अम्ल से कराएंगे, तनु के साथ कराएंगे तो कुछ और मिलता है, सांद्र के साथ कराएंगे तो कुछ और मिलता है। जब हम तनु नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री से कराते हैं तो सेम रिएक्शन मैंने कहा था, जैसे यहां से H निकला था, यहां से भी H निकलेगा और एच टू ओ के रूप में बाहर हो जाएगा, और जहां से H निकलेगा वहां पे जुड़ेगा एन ओ टू। क्या जुड़ेगा? एन ओ टू, मतलब यहां पे एन ओ टू जुड़ गया। और बच्चों ये हमारे पास phenol है, तो कुछ पैरा समावयवी भी प्राप्त होता है, तो देख लो ये हमारा पैरा नाइट्रोफिनाल हो गया। अर्थोनाइट्रोफिनाल, ये हमारा क्या है? अर्थो नाइट्रोफिनाल, नाइट्रोफिनाल, और इसकी मैं बात करूं तो ये पैरा नाइट्रोफिनाल है।
पैरानाइट्रोफिनाल, ठीक है, आर्थोनाइट्रोफिनाल और पैरानाइट्रोफिनाल प्राप्त होता है। आर्थो पर जुड़ा है, सेम रिएक्शन है, देख सकते हो। लेकिन यहां पर एक कंडीशन है, ये तनु नाइट्रिक अम्ल के साथ हमने क्रिया कराया था कि phenol की क्रिया तनु नाइट्रिक अम्ल के साथ 22 डिग्री सेल्सियस तापमान पर कराते हैं क्रिया, 22 डिग्री सेल्सियस तापमान पर क्रिया कराते हैं तो आर्थो एवं पैरानाइट्रोफिनाल का मिश्रण प्राप्त होता है, आर्थो एवं पैरानाइट्रोफिनाल का मिश्रण प्राप्त होता है। लेकिन यदि हम सांद्र एच एन ओ थ्री से क्रिया करा दें तो पिक्रिक अम्ल प्राप्त होता है। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि भाई साहब phenol से पिक्रिक अम्ल का समीकरण दीजिए, मतलब phenol से पिक्रिक अम्ल बनाइए, ये बहुत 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 महत्वपूर्ण है, समझ रहे हैं। तो यहां पर मैं थोड़ा सा लिखने की कोशिश करता हूं, आप लोग भी समझिएगा कि सांद्र नाइट्रिक अम्ल, सांद्र एच एन ओ थ्री, सांद्र नाइट्रिक अम्ल के साथ क्रिया कर जानते हैं क्या बनाता है, मतलब जिस प्रकार से आपने हलोजनीकरण में तीन ब्रोमीन देखा था, इसी प्रकार टू नंबर पे, फोर नंबर पे, सिक्स नंबर पे तीन जुड़ेंगे तो ट्राई हो जाएगा, ठीक, इंक काम नहीं कर रहा है, ट्राई हो जाएगा। और भाई साहब नाइट्रो जुड़ेगा तो नाइट्रो हो जाएगा, ट्राई नाइट्रो phenol बच्चों तो phenol हो जाएगा, ट्राई नाइट्रो phenol बनाता है। इसी को बोलते हैं पिक्रिक अम्ल। क्या बोलते हैं? पिक्रिक अम्ल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पिक्रिक अम्ल बनता है। मतलब सांद्र के साथ यदि क्रिया करा देंगे तो पिक्रिक अम्ल बनता है। क्या बनता है? पिक्रिक अम्ल बनता है, ठीक है। इसमें उत्प्रेरक के रूप में हम कुछ अम्ल जैसे H two S O four का प्रयोग करते हैं। तो चलिए क्रिया करा दीजिए बच्चों, सिंपल है। ये हमारे पास बेंजीन रिंग दिख रहा है और इसमें ओ एच है तो phenol कहलाया। इसकी क्रिया हम एच एन ओ थ्री से कराएंगे, साथ में बच्चों कुछ उत्प्रेरक के रूप में H two S O four की मात्रा मिला दी जाती है। एच टू एस ओ फोर क्या है? एस ओ फोर। तो क्या बनाता है? पिक्रिक अम्ल का पहचान क्या है? जिस प्रकार से आपने पहले रिएक्शन में देखा है कि तीन ब्रोमीन, तो यहां पर टू नंबर पे, ये फोर नंबर पे और सिक्स नंबर पे, और यही है हमारा पिक्रिक अम्ल। अब देखो जरा ध्यान दीजिएगा, यहां पर तीन एन ओ टू समूह जुड़ा है और तीन एच टू ओ बाहर हो जाएगा, ठीक है, तीन एच टू ओ क्या हो जाएगा? बाहर हो जाएगा। इस प्रकार से रिएक्शन कंप्लीट हो जाता है। तो यदि हम तनु नाइट्रिक अम्ल लेते हैं तो आर्थोनाइट्रोफिनाल बनाता है, पैरानाइट्रोफिनाल बनाता है। लेकिन वहीं पे यदि हम सांद्र नाइट्रिक अम्ल का प्रयोग करते हैं, सांद्र एच एन ओ थ्री का प्रयोग करते हैं, फिर हमें पिक्रिक अम्ल बनता है, है ना, पिक्रिक अम्ल प्राप्त होता है। और बिल्कुल तैयार कर लो, एक एक रिएक्शन पढ़ते चलो बेहतर रूप से। समझ में आ गया, नाइट्रीकरण क्लियर है। नाइट्रो समूह का जुड़ना, और नाइट्रो समूह कहां से मिलता है बच्चों? नाइट्रिक अम्ल से मिलता है। तो कुछ सोचने की जरूरत है नहीं, नाइट्रो समूह कहां से मिलेगा? तो नाइट्रिक अम्ल से मिलता है। ठीक, तो ये आपका तीसरा रिएक्शन कंप्लीट। तो फिर अगला नंबर जो रिएक्शन है नाइट्रोसीकरण है। अब नाइट्रोसीकरण में नाइट्रोसो समूह, और नाइट्रोसो समूह क्या है मैं बताता हूं, ध्यान दीजिएगा। नाइट्रोसो ये कहां से आएगा सर? नाइट्रो में होता है NO2, ठीक है, और यदि नाइट्रोसो शब्द आ जाए, नाइट्रोसो शब्द आ जाए तो पहचान है आपका NO, ठीक है, याद रखिए। नाइट्रो है तो NO2, nitroso है तो NO। अब जो नाइट्रो समूह हमने प्राप्त किया था वो नाइट्रिक अम्ल से लिया था HNO3 से, ठीक है, ये नाइट्रीकरण। और नाइट्रोसोकरण हम लेंगे HNO2 से, किससे लेंगे बच्चों? HNO2 से, मतलब नाइट्रस अम्ल से। ये नाइट्रिक अम्ल है, ठीक है, और ये हमारा HNO2 nitrous अम्ल है। इसको जब हमने तोड़ा था HONO2 के रूप में तो ये हमें नाइट्रो समूह मिल गया था। इसको तोड़ेंगे तोड़ेंगे HONO तो ये नाइट्रोसो समूह दे देगा, ठीक, यहां तक क्लियर है। और H बनाकर OH का तो काम ही है, H को लेना H2O बनाना, H को लेना H2O बनाना, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो ये हमारे पास बेंजीन रिंग बच्चों, और इसमें हमारा phenol है। नाइट्रोसीकरण मतलब नाइट्रोसो समूह, तो नाइट्रस अम्ल की क्रिया कराएंगे। नाइट्रस अम्ल क्या है? HONO, ठीक है, किसके उपस्थिति में? H2SO4, same reaction H2SO4 के उपस्थिति में। तो कुछ नहीं, यहां से टूटेगा, यहां से टूटने की कोशिश करेगा ऐसा, और OH जो है H को उठाएगा, OH जो है H को उठाता है और क्या बनाता है H2O, और यहां पर NO जुड़ जाता है। सेम रिएक्शन है, हैलोजनीकरण, सल्फोनीकरण, नाइट्रीकरण, नाइट्रोसीकरण, सबके सब सेम रिएक्शन है, कहीं भी घूमने की जरूरत नहीं है। यदि एक रिएक्शन बन रहा है, थोड़ा सा लॉजिक लगाओ, आर्थो और पैरा जगह पर नाइट्रोसो समूह जोड़ दो, तो ये बन गया है अर्थोनाइट्रोसोफिनाल और पैरानाइट्रोसोफिनाल, अर्थो नाइट्रोसोफिनाल, ठीक है, और ये बन गया पैरा phenol, अर्थोनाइट्रोसोफिनाल और पैरानाइट्रोसोफिनाल। नाइट्रोसीकरण में बना भाई साहब, नाइट्रोसीकरण में अर्थोनाइट्रोसोफिनाल और पैरानाइट्रोसोफिनाल। ये चीज तो आप सीख ही गए होंगे कि यहां से एक हाइड्रोजन निकलता है, ये H है, संयोग करेगा तो H2O, कुछ भाग से यहां से H निकलेगा क्योंकि हर एक कार्बन के पास हाइड्रोजन रहता है। बेंजीन रिंग में हर एक कार्बन के पास नाइट्रोजन है और उसी नाइट सॉरी हाइड्रोजन है यार, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन नहीं, हर एक कार्बन के पास हाइड्रोजन है और उसी हाइड्रोजन को लेता है और H2O के रूप में बाहर निकल जाता है। यदि मैं यहां पर कहीं पे H2O नहीं लिखा हूं, माइनस एच टू ओ कह दूं फिर भी गलत नहीं होगा, इसलिए परेशान मत होना। कभी-कभी बुक में लिखा मिल जाता है और कभी-कभी ऐसा नहीं भी मिलता। तो अब बारी आ गई है फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया की। फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया समझना है, सेम नाइट्रोसीकरण के जैसा ही है, अर्थो एवं पैरा समूह भी बनाना है, कोई दिक्कत नहीं, अर्थो समूह में जोड़ना है और पैरा समूह में भी जोड़ना है। हमने जब पढ़ाया था क्लोरोबेंजीन, वहां भी फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया करा दिया था, और एल्किल हैलाइड पढ़ाया तो वहां भी फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया कराया था कि निर्जल A L C L three की उपस्थिति में यदि हम बेंजीन के साथ किसकी क्रिया करा दें, यदि हम एल्किल हैलाइड की क्रिया करा दें तो टालुइन बनता था, वहां पर हमने कराया था। यहां पर phenol ले लेना है, क्या ले लेना है, बेंजीन वहां पर लिए थे, यहां पर phenol ले लेंगे। क्लोरोबेंजीन भी लेकर बनाए थे, क्लोरोबेंजीन। तो रिएक्शन सेम है बच्चों, यहां पर हमको लेना है क्या, phenol लेना है। और phenol का पहचान अब हो सकता है कि आपको जिंदगी में ना भूले, ऐसा होता है, ओ एच जुड़ा रहता है, ठीक है। इसकी क्रिया आप एल्किलीकृत कराओगे, मतलब एल्किल हैलाइड के साथ क्रिया करा दो, जैसे C H three C L, इसके संगत करा दो। और इसके संगत यदि मैं उत्प्रेरक की बात करूं तो हर जगह मैंने जितने भी जगह फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया कराई है, निर्जल A L C, C L three का प्रयोग किया है। यहां भी निर्जल A L C L three ही ले लेता हूं ताकि आप लोगों को डाउट ना हो हर जगह कि सर वहां कुछ और था, यहां कुछ और करा दिए। तो आप क्षार की उपस्थिति में भी करा सकते हो, बिल्कुल परेशान मत होना। अब इसमें जब क्रिया के फलस्वरूप होता क्या है कि बच्चों यहां से H निकलेगा और H जो है Cl से क्रिया करके HCl बनाता है, ठीक है। अर्थो एवं पैरा समय में भी प्राप्त होगा, तो एक यहां पे सी एच थ्री जोड़ दो, प्लस करके यह हमारा बेंजीन रिंग ओ एच जुड़ गया तो phenol, ये एक यहां पे सी एच थ्री जोड़ दो। इसका नाम है क्रिसाल, अर्थो पे तो अर्थो क्रिसाल, पैरा क्रिसाल, याद कर लो। फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया पढ़ रहे हो, अर्थो क्रिसाल और ये है पैराक्रिसाल, ठीक है, अर्थोक्रिसाल और पैराक्रिसाल। फ्रिडल क्राफ्ट अभिक्रिया, आप यदि शाब्दिक रूप से लिखना चाहो कि जब phenol को निर्जल A L C L three की उपस्थिति में मेथिल क्लोराइड के साथ क्रिया कराई जाती है तो आर्थो एवं पैराक्रिसाल का मिश्रण प्राप्त होता है। जो आर्थोक्रिसाल होता है ये सूक्ष्म मात्रा में मिलता है, बहुत कम मात्रा होती है इसकी, सूक्ष्म मात्रा। और ये जो पैराक्रिसाल होता है ये मुख्य उत्पाद होता है, मुख्य उत्पाद मतलब बनने वाला पदार्थ मुख्य रूप से पैराक्रिसाल ही होता है। तो ये फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया। अब जैसे ये तो मेरा एल्किलीकृत हो गया, मतलब एल्किल समूह से क्रिया करा दिया, इसी को एसिटिल समूह से जुड़ क्रिया करा दूं या एसिटिल क्लोराइड से क्रिया करा दूं। यदि आ जाए कि भाई साहब phenol की क्रिया एसिटिल क्लोराइड से करा दो, phenol की क्रिया एसिटिल क्लोराइड से करा दो, मैं यहां पे नीचे लिख देता हूं, ये फ्रीडल क्राफ्ट के अंतर्गत ही आता है। phenol की क्रिया, क्रिया सॉरी एसिटिल क्लोराइड से कराने पर, ठीक है, phenol की क्रिया एसिटिल क्लोराइड, एसिटिल क्लोराइड से, ठीक है। एसिटिल क्लोराइड का फार्मूला क्या होता है, C H three C O C L. ऐसे नाम से भी रिएक्शन दे दिए जाते हैं ना, इसलिए जानना जरूरी है, बनना भी जरूरी है आपसे। अब phenol हमारा निकला भाई साहब पुराना डान, जिसको हम कई लेक्चर से देखते आ रहे हैं, एसिटिल से C H three C O C L. जैसे यहां पर सी एल एच के साथ संयोग करके एच सी एल बना लिया था, यहां भी सेम पोजीशन पर, कोई दिक्कत नहीं, सेम पोजीशन पर अर्थो पैरा समावयवी फ्रीडल क्राफ्ट में पढ़ रहे हो तो यहां भी अर्थो एवं पैरा समावयवी ही मिलेगा, कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है। जैसे ये मेरे पास phenol है और Cl निकल गया तो क्या बचा, COCH3 बचा, सही है। प्लस करके बच्चों यहां भी अपन करके ट्राई कर लेते हैं, OH है तो OH है, यहां से Cl निकल जाएगा तो COCH3 बचेगा, और कुछ भी नहीं है। Ortho acetyl phenol, para acetyl phenol, इसका नाम यदि कहो तो अर्थो एसिटिल phenol, ठीक है। और ये जो है हमारा पैरा एसिटिल, ये अर्थो है, ये पैरा है, तो para acetyl phenol, para acetyl phenol बन गया। अर्थो एसिटिल phenol और पैरा एसिटिल phenol, देखो पांच रिएक्शन नहीं छह रिएक्शन हो गए। तो ये मुख्य रूप से सीधे नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अपक्रिया, मतलब इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन जिसको बोलते हैं।